दोस्तों, मैं रवि गुप्ता फिर स्वागत करता हूं अपने A2Z FOUJI VLOGS में दोस्तों। तो दोस्तों आपके लिए एक और भर्ती लेकर आया हूं दोस्तों, CRPF कांस्टेबल भर्ती सिर्फ जीडी के लिए भर्ती होने वाली है, महिला और पुरुष दोनों के लिए होने वाली है। 1,30,000 भर्ती होने वाली है दोस्तों, सिर्फ कांस्टेबल के लिए। और ये कौन सी करा रही है? सिर्फ CRPF की भर्ती है दोस्तों, और किसी भी विभाग का नहीं है, सिर्फ CRPF का है। एसएसबी, बीएसएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी इस किसी का नहीं है, सिर्फ CRPF का ये भर्ती होने वाली है। 1,30,000 का भर्ती होने वाली है दोस्तों। 1,30,000 कोई कम भर्ती नहीं होती है दोस्तों। भर्ती क्यों होने वाली है दोस्तों, उसके भी रीजन हम बताएंगे दोस्तों। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं 2023 का, हमने पहले आपको बताया था दोस्तों, अगर 2023 में आपने सिलेक्शन नहीं लिया दोस्तों तो आप कहीं भी सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे, क्योंकि इतनी भर्तियां 2023 में आ रही है, क्योंकि 24 का भी इलेक्शन है। और ये दोस्तों CRPF का ये दोस्तों स्टेट का नहीं है कि इसमें इलेक्शन से हम कोई तुलना करेंगे, ये सिर्फ सेंट्रल से डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे दोस्तों कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल वाली घंटी को प्रेस कर दे, ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। हमारे पास दोस्तों अभी बोर्ड नहीं है दोस्तों, लेकिन हम आपको पूरे पेपर पर समझाने वाले हैं दोस्तों, तो बने रहिए। आइए शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों बात करते हैं CRPF कांस्टेबल भर्ती 2023, जो कि दोस्तों एसएससी द्वारा ही कराया जाएगा। ये भर्तियां निकल के आ रही है दोस्तों। आगे बात करते हैं दोस्तों, देखिए पोस्ट की बात करते हैं तो 1,29,929 पर ऑल इंडिया महिला और पुरुष दोनों के लिए है ये दोस्तों भर्ती। योग्यता की देखिए इसमें बात करते हैं तो सिर्फ 10वीं पास है, जो कि ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई किया जाएगा दोस्तों। उम्र की देखिए बात कर लेते हैं दोस्तों, तो इसमें उम्र देखिए 18 से लेकर 23 साल, यानी इसमें 3 साल ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए 5 साल का आपको छूट दिया जाएगा। और बात करते हैं दोस्तों, अगर आप अग्निवीर है दोस्तों, अग्निवीर, तो उसके लिए दोस्तों देखिए अगर अग्निवीर से अगर आते हैं तो उसको दोस्तों इसमें 5 साल का छूट दिया जा रहा है दोस्तों। 5 साल का अगर आप देखिए इसमें 10% का जो बात किया जा रहा था दोस्तों, इसमें 5 साल का छूट दिया जा रहा है। और साथ में ये भी निकल के आ रहा है दोस्तों कि हो सकता है तो इसमें आपका फिजिकल नहीं होगा दोस्तों, आपका इसमें पीटी नहीं होगा दोस्तों, अगर आप अग्निवीर से हैं तो नहीं होगा। चलिए आगे आगे बात करते हैं दोस्तों। देखिए फीस इसमें क्या रहने वाला है। देखिए फीस अगर जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से है तो आपका 100 रुपए का फीस रखा जाएगा। एससी एसटी के और, और महिला कैटेगरी के लिए देखिए 0 रुपए का फीस है, इसमें कोई चांस नहीं है महिला के लिए, एससी एसटी के लिए, और जनरल ओबीसी के लिए सिर्फ 100 रुपए का फीस रखा गया है। इसमें अब बात करते हैं पोस्ट तो आपका हो गया 1,29,929। अब बात करते हैं इसमें पुरुष की कितनी और महिलाएं की कितनी सीटें हैं दोस्तों। तो पुरुष के लिए देखिए 1,25,262 पोस्ट है और महिला की बात करें तो 4667 पोस्ट है।
अब इतना दोस्तों सीटें हैं दोस्तों ये पुरुष के लिए, क्यों इसमें हवलदार वगैरह नहीं है, सिर्फ कांस्टेबल जीडी के लिए, जनरल ड्यूटी के लिए, क्योंकि इसमें अभी CRPF में दोस्तों हेड कांस्टेबल की भर्ती कम देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी प्रमोशन ज्यादा हो रही है दोस्तों, प्रमोशन जोन से ही इनको हेड कांस्टेबल बनाया जा रहा है और नए इनको सिपाही की जरूरत है दोस्तों, इसलिए आपको जनरल ड्यूटी के लिए आपको एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस पोस्ट पे VACANCY आने वाली है। बात यहाँ और क्लियर करते दोस्तों, ये VACANCY आप कब आएगी दोस्तों आगे बात करेंगे, लेकिन ये VACANCY दोस्तों एक साथ नहीं आएगी, इसको दो टुकड़े में आएगी दोस्तों, क्योंकि एक लाख तीस हजार भर्ती कराना कोई मामूली बात नहीं है दोस्तों। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो जोर शोर से लग जाइए। अभी आपका एसएससी जीडी का भी फिजिकल होने वाला है दोस्तों। बात करते हैं इसका, देखिए चयन की प्रक्रिया देखिए आपका पहले होगा इसमें रिटेन, उसके बाद से होगा दोस्तों रिटेन होगा CBT, CBT computer based test होगा दोस्तों, सॉरी तो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट होने वाला है। इसके बाद से दोस्तों फिजिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा। आगे बात करते हैं दोस्तों इसका परीक्षा का पैटर्न क्या होने वाला है दोस्तों। हालांकि नोटिफिकेशन में परीक्षा का पैटर्न नहीं बताया गया है दोस्तों, आप नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा, उसका हम आपको दिखा देंगे। देखिए परीक्षा का पैटर्न यह है दोस्तों, आपका जीके से 25 क्वेश्चन, मैथ से 25 क्वेश्चन, रीजनिंग से 25 क्वेश्चन, हिंदी या इंग्लिश आपको दोनों ऑप्शन मिलेंगे, आप इंग्लिश या हिंदी में आप क्वेश्चन दे सकते हैं, उसका भी 25 क्वेश्चन आएंगे। यानी टोटल दोस्तों 100 क्वेश्चन होगा आपका और 100 नंबर का ही होगा दोस्तों। इसमें बात देखिए टाइमिंग का बात करते हैं दोस्तों, तो इसमें टाइमिंग आपको 2 घंटे का समय दिया जाएगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगा दोस्तों। इसमें नेगेटिव मार्किंग आपका 1/4 नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें फिजिकल आपका क्या होने वाला है। फिजिकल में देखिए पी <clears throat> फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और physical standard test. Physical standard test में देखिए आपका पुरुष है अगर तो आपका हाइट एक सत्तर सेंटीमीटर जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का रहने वाला एक सत्तर सेंटीमीटर। चेस्ट की बात करते हैं दोस्तों तो 80 से 85 सेंटीमीटर आपका चेस्ट रहने वाला है। यही अगर आप एस सी एस टी के रहने वाले हैं दोस्तों तो हाइट आपका एक बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, चेस्ट अठहत्तर से तिरासी सेंटीमीटर आपका चेस्ट रहेगा दोस्तों। आपका यही आप बात करते हैं फिजिकल का दोस्तों, तो फिजिकल में देखिए 5 किलोमीटर का रनिंग होगा, 24 मिनट समय दिया जाएगा। यही महिला की बात करते हैं दोस्तों तो जनरल ओबीसी के लिए एक संतावन सेंटीमीटर और एस सी की महिलाओं के लिए एक पचास सेंटीमीटर हाइट चाहिए। दौड़ का बात करें तो महिलाओं के लिए 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा 1600 मीटर का, जो कि साढ़े आठ मिनट का समय दिया जाएगा दोस्तों। तो ये दोस्तों बहुत ही बड़ा भर्ती होने वाली है दोस्तों। अगर एसएससी जीडी कराती है तो ठीक है, अगर CRPF कराती है दोस्तों तो इतिहास में सबसे बड़ा VACANCY होने वाला है दोस्तों। एक लाख तीस हजार भर्ती पे सिर्फ कांस्टेबल की भर्ती CRPF करा रही है। और उसका कराने का रीजन यही है दोस्तों कि जितने भी प्रोन्नति हो रहे हैं CRPF में, सिपाही से हवलदार बन रहे हैं, सिपाही की संख्या घटती जा रही है और इतनी सिपाहियों की संख्या में कमी आ रही है दोस्तों, इसलिए ये भर्ती होने वाली है। अब रहेगा ये भर्ती होगी कब दोस्तों, तो देखिए दोस्तों आपको ये भर्ती से लेके सितंबर तक आपका ये भर्ती आ जाएगी दोस्तों, आपको देखने को मिल जाएगी अगस्त या सितंबर से, आप कहीं भी उठा के देखिएगा दोस्तों। तो ये भर्तियां आने वाली है दोस्तों, तो आप इसकी जोर शोर में लग जाइए। और 2023 की भर्ती दोस्तों इतनी आने वाली है, हमने पहले आपको चैनल पर बता रखा है कि दोस्तों 2023 में इतनी भर्ती आने वाली है दोस्तों कि आप कहीं ना कहीं सिलेक्शन ले लीजिए। और हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे दोस्तों कि आप मेहनत नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों थोड़ा सा आप पूरे एक साल के लिए अपनी दोस्तों जी जान से मेहनत लगा दे दोस्तों, अगर आपका ही मेहनत ये रंग लाएगी दोस्तों।
कि एक लाख तीस हजार भर्ती CRPF कराने वाली है दोस्तों, तो आप अपने आप को तैयार हो जाइए दोस्तों। और आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया हमारा चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल वाली घंटी को प्रेस कर दे, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी आपको। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।